हम बहुत ही इंटरेस्टिंग और हॉट टॉपिक कवर करेंगे। आप में से कोई भी ऐसा नहीं है जो एजुकेशन सेक्टर से ना जुड़ा हुआ हो, या तो आप एजुकेशन में एक स्टूडेंट होंगे या टीचर होंगे, फैकल्टी होंगे या पेरेंट्स होंगे जिसके बच्चे कहीं ना कहीं एजुकेशन प्राप्त कर रहे होंगे। अब अगर आपसे पूछा जाए आप में से कितने लोग बायजूस को जानते हैं, आप सभी का आंसर होगा यस, हर आदमी बायजूस को जानता है अगर वो इंडिया में है। ठीक है, क्यों? बायजूस इंडिया की अभी तक की सबसे बड़ी एजुकेशन कंपनी है। ठीक है, अब ध्यान रखिएगा, बायजूस जब स्टार्ट हुई थी तो एक कंपनी नहीं थी, ये एक टीचर की थी, ये कोचिंग पढ़ाते थे और इन्होंने अपने नाम पे पूरा बेसिकली बिजनेस खड़ा किया था, इसलिए सभी लोग उसको बायजूस के नाम से जानते हैं। इसके जो संस्थापक थे जिन्होंने स्टार्ट किया था उनका नाम था बायजूस रविंद्रन, उन्हीं के नाम पे इस कंपनी को जाना जाता है। अब आजकल अगर आप देखेंगे पिछले दो तीन महीने से और एक्चुअली आपका पिछले सितंबर के आसपास से, सो ऑलमोस्ट एक साल होने वाला है, जब से बायजूस की काफ़ी सारी negative publicity, negative news market में आ रही है। मैक्सिमम लोगों को एक्चुअली अभी तक आइडिया नहीं रहा होगा कि बायजूस का हो क्या रहा है। आप आईपीएल देखते हैं, आप कुछ भी देखते हैं तो आपको लगता है कि बायजूस कितनी बड़ी कंपनी, हर जगह ऐड है, हर जगह बेसिकली आपके ब्रांड एम्बेसडर घूम रहे हैं। पर क्या आपको पता है कि Byju's actually is very close to a default? ठीक है, टेक्निकल डिफॉल्ट। ठीक है, अब ये न्यूज़ को मैं बेसिकली यहाँ पे आपको थोड़ा सा टेक्निकल टर्म्स भी आएंगे फाइनेंस के, जिसमें मैं बहुत डिटेल में नहीं जाऊँगा, बेसिक एक्सप्लेन करूँगा, जिससे आपको काफ़ी सारी चीज़ें डाउट्स क्लियर हो जाएं। ठीक है, अब वो डिफ़ॉल्ट हुआ है नहीं हुआ है ये भी काफ़ी टेक्निकल्स हैं। ठीक है, सो कुछ लोग बेसिकली जो कोर्ट ले गए हैं बायजूस को और बायजूस उनको भी कोर्ट ले गया है, दोनों के मतभेद हैं। बायजूस बोल रहा है उसके पास पैसा है वो देना नहीं चाहता, और जिनको पैसा देना था वो बोल रहा है बायजूस पैसा नहीं दे रहा है इसलिए डिफ़ॉल्ट कर गया क्योंकि उसने प्रॉमिस किया था। अब डिफ़ॉल्ट बहुत टेक्निकल टर्म है जो आपको बेसिकली नॉर्मली आप देखते नहीं है, बट आपने बहुत सारे बड़े-बड़े केसेस देखे होंगे, जैसे D H F L finance अभी डिफ़ॉल्ट हुआ था रिसेंटली, रिलायंस कैपिटल, ये सब बड़े नाम हैं जो बेसिकली आपके बीच में काफ़ी मीडिया में थे। इंडिया बुल्स की स्टोरी आपने बीच में देखी होगी, बीच में उनकी सिचुएशन काफ़ी ख़राब थी। बायजूस भी उससे अछूता नहीं रहा है। अब प्रॉब्लम क्या हुई है? प्रॉब्लम अगर आप ये एक बहुत छोटी सी पिक्चर देखेंगे, ये आपको पूरी स्टोरी आपको समझा देगा कि what went wrong with Byju's. ठीक है, ये एक आदमी है जिसको आप बायजूस बोल सकते हैं, इसके पैर में बेड़ियां पड़ी हैं और ये एक टाइम टिकिंग बॉम्ब है जिसको आप डेट बोल सकते हैं। टाइम टिकिंग किस लिए? क्योंकि डेट जो होता है एक प्रॉमिस पेमेंट होता है और जब पेमेंट ड्यू होती है तो आपको पे करना पड़ता है। तो ये आपकी हो गई पेमेंट की लेंथ जो टिकिंग टाइम टिकिंग कर रही है, एक टाइम के बाद ये ब्लास्ट होना है। और वो डेट ऐसा है कि बायजूस उसको छोड़ के भाग नहीं सकता। और ये बायजूस ने जिस लेवल का डेट ले रखा है या जिस लेवल का मार्केट में लेवरेज है, टेक्निकल टर्म है लेवरेज, वो बायजूस के हिसाब से बहुत बड़ा है, तो वो उसको संभाल भी नहीं पा रहा है। ठीक है, तो बहुत सिंपल टर्म्स में भी हम बात करते हैं। अब हम जाएंगे थोड़ा सा टेक्निकल डिटेल्स में, ठीक है, कि एक्चुअली स्टोरी क्या है। ठीक है ना, ये सारी मीडिया न्यूज है। Byju's creditor seek part repayment of US 1.2 billion dollar loan, 1.2 billion. ठीक है, आप लोग नंबर्स बहुत इजीली देखते होंगे, 1.2 बिलियन, 1 बिलियन एंड ऑल। ठीक है, बट आपको बहुत सिंपल कन्वर्जन अगर बताया जाए, 1.2 बिलियन आपका 1.2 टाइम्स 10 टू द पावर 9, ठीक है, ये बिलियन की यूनिट है। और टू मेक इट इंटरेस्टिंग ये डॉलर है। अब डॉलर के मुकाबले अगर रुपया देखेंगे तो आप सभी को पता है रुपया बहुत तेजी से नीचे जा रहा है डॉलर के मुकाबले में। तो इस समय डॉलर और रुपए की कीमत 82.5 के आसपास है। ठीक है, अगर हम इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, लेट्स से कि 80 है, ठीक है, सिंप्लिसिटी के लिए, तो 80 को अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ये नंबर आपका आएगा करीब 10,000 करोड़ रुपए। इतना जो है इन्होंने डेट ले रखा है क्रेडिटर से। क्रेडिटर बोलते हैं जो किसी को क्रेडिट देता है, और बायजूस इस केस में फाइनेंशियल टर्म्स के हिसाब से बोरोवर है। तो दो एंटिटीज होती है, क्रेडिटर जो पैसा देता है, बोरोवर वो जो पैसा लेता है। अब ये आपकी इस समय जो भी फाइनेंस से या बेसिकली न्यूज़पेपर पढ़ता है, ये सारी हेडलाइंस आपको पिछले 3-4 दिन में न्यूज़पेपर्स में भर भर के मिलेंगी। ऐसे बहुत सारे डेवलपमेंट हुए हैं। नॉट जस्ट दिस, बायजूस के क्रेडिटर्स उसको ऑलरेडी कोर्ट ले जा चुके हैं, न्यूयॉर्क सुप्रीम कोर्ट में। बायजूस उनको कोर्ट में ले जा चुका है। ठीक है, तो सिचुएशन काफ़ी मेसी हो चुकी है इस समय। ठीक है, इसके बाद अगर आप देखेंगे, ये कल की न्यूज़ है, ठीक है, 8 जून न्यूज़पेपर की न्यूज़ है।
ये बोल रहा है Byju's refuses to repay its 1.2 billion loan. तो बायजूस का एक्चुअली ये लोन ड्यू नहीं था, बट क्यों ड्यू हो गया, क्यों लोग बेसिकली अभी पेमेंट मांग रहे हैं, उसकी डिटेल में भी हम आएंगे, ठीक है। अभी उनकी पेमेंट सिर्फ 40 मिलियन डॉलर की थी, जो कि आपका 320 करोड़ 325 करोड़ के आसपास का नंबर आएगा, ठीक है। तो अमाउंट इतना बड़ा नहीं था, बट उन्होंने कुछ टेक्निकल टर्म्स पे डिफॉल्ट किया, कुछ प्रोमिसेस पे डिफॉल्ट किया, जिसकी वजह से वो प्री कंडीशंस थी लोन की और लोन आपका इमीडिएटली ड्यू हो चुका है। ये आपका दूसरी मार्केट न्यूज़। ये थर्ड न्यूज़ जो मैंने अभी बोला, Byju's faces deadline for dollar forty million payment today, ये न्यूज़ आपकी है फिफ्थ जून। तो इसकी पेमेंट ड्यू थी 5 या 6 जून के आसपास। 8 तारीख को मार्केट में न्यूज़ आई, ऑब्वियसली इन्होंने एक दिन पहले बोला होगा कि दे रिफ्यूज टू पे, वो नहीं पे करेंगे। अब उनका कहना है कि उनके पास पैसे हैं पर वो देना नहीं चाहते, ठीक है। तो सिचुएशन थोड़ा समझने से बाहर जाती है कि जिसके पास पैसे हैं वो देना क्यों नहीं चाहेगा, ठीक है। तो अभी भी हम, ये अमाउंट काफ़ी छोटा है बायजूस की मार्केट वैल्यू और उसके हिसाब से, तो थोड़ा हजम नहीं होने वाली बात है कि बायजूस ऐसा क्यों करेगा कि अगर उसके पास पैसे हैं तो पे नहीं करेगा। अब हम आते हैं थोड़े से और प्रॉब्लम्स के बारे में जो बायजूस ने अभी रिसेंटली फेस की हैं, टू अंडरस्टैंड कि बायजूस की सिचुएशन क्या है जो मार्केट में दिख रही है और रियलिटी क्या है जो इस साइड दिख रही है, ठीक है। अब अगर आप देखेंगे इस समय हर आदमी शाहरुख खान को जानता है, हर आदमी मेसी को जानता है, ये दोनों इनके रीसेंट ब्रांड एम्बेसडर्स हैं। मेसी का अनाउंसमेंट अभी रिसेंटली हुआ है जो इन्होंने इसको ब्रांड एम्बेसडर बनाया है, ठीक है। अब ये पैसा आता कहां से है? ये पैसा आता है आपका इन्वेस्टर्स से। इन्वेस्टर्स दो तरह के होते हैं, एक होता है जो आपके बेसिकली आपको एज ए इक्विटी सपोर्ट देता है, और एक होता है जो आपको क्रेडिटर की तरह लेंड करता है। अब क्रेडिटर जब पैसा देता है तो उसको आपको पैसा लौटाना पड़ता है। जब आपको इक्विटी इन्वेस्टर पैसा देता है उसको लौटाना नहीं होता, वो आपका बिजनेस में भागीदार हो जाता है, ठीक है। टेक्निकल टर्म्स हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, हम इसके लिए एक दूसरा लेक्चर रखेंगे जिसमें फाइनेंस के टेक्निकल टर्म्स डिस्कस करेंगे जो बैंकिंग सेक्टर के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। और इंटरव्यूज़ वगैरह के लिए अगर आप किसी भी बेसिकली बेसिक जॉब से लेके हाईएस्ट इन्वेस्टमेंट बैंकिंग पेड जो बेसिकली मिलियन डॉलर की सैलरीज होती हैं जहाँ पे, वहाँ पे भी जाएंगे, वो टर्म्स आपको आना बहुत ज़रूरी है। अभी हम आज नहीं जाएंगे, हम बहुत उसको रफ टर्म्स में ही समझेंगे, ठीक है। अब ये बायजूस का पिछले दो तीन साल का ऑडिटेड फाइनेंशियल्स हैं। ऑडिटेड फाइनेंशियल्स क्या होता है? ऑडिटेड का मतलब है कि इसको किसी ने ऑडिट किया है, किसी ने चेक किया है, क्रॉस वेरिफिकेशन, ठीक है। अब इंडिया में कुछ रिकॉग्नाइज ऑडिटर्स हैं, डेलॉयट, केपीसी, केपीएमजी, बहुत सारे हैं, ठीक है। जो रिकॉग्नाइज्ड वंस हैं आपके अर्नस्ट एंड यंग, डेलॉयट, ये सब हैं। इनमें से एक ऑडिटर है, नाम नहीं लूंगा मैं उसका। तो ये उनकी ऑडिटेड बैलेंस शीट है। अब आप यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, देखेंगे एफ वाई ट्वेंटी वन तक ये बैलेंस शीट ऑडिट हुई है, उसके बाद का रिकॉर्ड नहीं है क्योंकि बैलेंस शीट ऑडिट ही नहीं हुई है। हम अभी हैं 2023 में, तो दो फाइनेंशियल ईयर्स निकल चुके हैं और अभी भी बैलेंस शीट ऑडिट नहीं हुई है, तो ये लोग ऑलरेडी डेडलाइन 2022 की मिस कर चुके हैं, ठीक है। अब इसका क्या टेक्निकल इंपैक्ट है लोन पे, वो हम बाद में आते हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंटली 2019 का और आपका ये 2021 के नंबर्स हैं। यहाँ पे बायजूस का रेवेन्यू रहा है 2280 करोड़ और लॉस रहा है 4588 करोड़। इसका मतलब है हर एक रुपया कमाने के लिए बायजूस ने दो रुपए का लॉस लिया। दैट मीन्स अगर आप एक रुपया कमा रहे हो, दो रुपए लॉस है, तो आपने स्पेंड कितना किया? तीन रुपए, ठीक है। तो one minus three equal to two, ये आपकी अर्निंग है और ये आपका लॉस है। तो हर एक रुपए कमाने के लिए आपने ये एक्सपेंसेस हैं, ये आपने स्पेंड किया है। अब इसकी प्रॉब्लम जो है आपको यहां दिखेगी, ये ले ऑफ ट्रैकर है, कितनी फायरिंग्स इस समय स्टार्टअप सेक्टर में हो रही हैं, जिसमें अगर आप देखेंगे तो बायजूस ऑलरेडी 3500 ले ऑफ्स कर चुका है। इसके बाद ये सारे बड़े स्टार्टअप्स हैं जो यहाँ फायरिंग राउंड्स में सबसे आगे चल रहे हैं, और इसका एक ट्रैकर है जो इकोनॉमिक टाइम्स से हमने लिया है। ये आपको बताता है कि अगर आप देखेंगे तो ये प्रॉब्लम छोटी नहीं है, इसके इम्पैक्ट और इंडिकेशंस आपको हर जगह देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो लॉस यहाँ पे है, इसके बाद उन्होंने पैसा मार्केट से उठाया, इक्विटी होल्डर से उठाया, फिर भी उनको बिजनेस को प्रॉफिटेबल करने के लिए जो यहाँ पे रैंप अप किया था उन्होंने, अब उनको कट डाउन करना पड़ रहा है।
अब हम समझते हैं थोड़ा सा क्रोनोलॉजी जिस लोन की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। ये न्यूज़ आपकी 2021 की है। Byju's completes 1.2 billion dollar term loan B, ठीक है। ये भी टेक्निकल टर्म है, हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, हम थोड़ा सा फाइनेंस के टर्म्स डिस्कस करेंगे इस लोन से रिलेटेड ही। इन लाइन विद टॉक्स, ये 2021 है, नवंबर 2021 जब इन्होंने पैसा मार्केट से रेज किया। सितंबर 2021 तक कुछ भी प्रॉब्लम नहीं थी। यहाँ पे इन्होंने ऑडिटेड बैलेंस शीट पब्लिश की है जिसमें 4,588 करोड़ का लॉस है। इसके बाद इन्होंने कुछ इन्वेस्टर से 250 मिलियन फंडिंग फिर से उठाई लॉसेस कवर करने के लिए या फर्दर एक्सपेंशन के लिए। ये आपका रफली 11 महीने के बाद का है। Then दिसंबर टू 2022 में, जो कि एक साल बाद है, यहाँ जिन्होंने पैसा दिया था क्रेडिटर्स, ये आपका पार्ट पेमेंट के लिए पहुंच गए, भाई मेरा पैसा मुझे लौटाओ। क्यों? इसके टर्म्स यहाँ रीजंस दिए हुए हैं, हम उस पर आते हैं। मार्च 2023 में बायजूस ने उनको ऑफर किया कि भाई देखो पैसा नहीं है मेरे पास, ठीक है, या है भी तो मैं देना नहीं चाहता हूँ, तो एक काम करते हैं, हम आपको ज़्यादा इंटरेस्ट रेट दे देते हैं। अब जैसे मान लीजिए आपने किसी से लोन लिया 10% पे, अब आप पैसा नहीं दे सकते तो आप उसको बोलोगे 15% इंटरेस्ट ले, रेट ले, ले लो, बट मेरे को ये लोन अभी आज मत मांगो पे करने को। तो इसको फाइनेंस टर्म में रीस्ट्रक्चरिंग बोलते हैं, ठीक है। अगेन टेक्निकल टर्म्स हैं, मैं ज़्यादा नहीं जाऊंगा, ठीक है। यहाँ के बाद मई 2023, ये आपका लास्ट मंथ की बात है, एक बड़े इन्वेस्टर डेविडसन कैंपनर से इन्होंने 2000 करोड़ का डेट उठाया, ठीक है। इसके टर्म्स और सारे डिटेल्स प्राइवेट हैं, तो अभी इसकी डिटेल्स हमारे पास नहीं है। जिसके बाद इमीडिएटली इन्होंने जून 6 को इस लोन पे डिफॉल्ट कर दिया। अब लोन पे पेमेंट कितना ड्यू था, दो चीजें हैं। एक तो 1.2 बिलियन लोन पे 40 मिलियन डॉलर का इंटरेस्ट था, ये आपका होता है करीब 320 करोड़ प्लस के आसपास। इन्होंने पैसा उठाया 2000 करोड़, तो पैसे गए कहाँ? इसके साथ साथ आपका एक रीपेमेंट था, जो कि क्रेडिटर्स ने बीच में बोला था कि ठीक है, अगर आप हमको 200 मिलियन का प्रीपेमेंट दे देते हैं, मतलब 1.2 बिलियन लोन अब आपका 1 बिलियन हो जाएगा, तो हम ये डील नेगोशिएट करने को तैयार हैं, जो कि शायद नहीं हुई। ये पैसा जो है आपका 200 बिलियन, अ, 200 मिलियन आपका 2000 करोड़ के बराबर है, ठीक है, पर ये डील हुई नहीं। इसके बाद इन्होंने यहाँ पे और यहाँ पे, ये तो एग्रीड नहीं था, बट ये चीज़ थी इनकी ओरिजिनल डील का प्रॉमिस था जो इनको पे करना था, जिस पे इन्होंने डिफॉल्ट किया है।
अब थोड़ी सी टेक्निकलिटीज देखते हैं। बायजूस ने मार्केट में आया, ये लोन की डिटेल्स हैं जो हमने एस एन पी ग्लोबल से पुल की हैं। एस एन पी ग्लोबल आपका एक रेटिंग एजेंसी है जो वर्ल्ड की one of the best recognise rating agencies में आता है, और इंडिया में भी S and P is considered to be one of the best rating agency. ये उनकी वेबसाइट से डेटा मिला है जिसपे बोरोवर, जो हम टेक्निकली वही बोल रहे थे कि बोरोवर वही है जो पैसा लेता है, ये बायजूस है। बायजूस का जो एक्चुअल रजिस्ट्रेशन नाम है वो think and learn private limited है, ठीक है। ये इशुएंस साइज है 1.2 billion term loan B. Then spread, again ये मैथमेटिकल टर्म्स हैं फाइनेंस से रिलेटेड, एल प्लस फाइव फिफ्टी। इसको अगर हम समझने की कोशिश करेंगे तो यह है लाइबोर प्लस 550, आपको बेसिस पॉइंट्स में अगर परसेंट में देखेंगे तो फाइव एंड हाफ परसेंट। तो लाइबोर जब भी जितना होगा उसके ऊपर पाँच एंड हाफ परसेंट ऐड करके इनको पे करना है। तो लाइबोर जब इन्होंने लोन लिया था 2021 में तो उस समय आपका 0.5% के आसपास था। अभी लाइबोर आपका 4 से 5% की रेंज में है। तो अगर आप इस लोन को अब देखेंगे तो इस समय ये 10% का लोन हो चुका है प्लस, ठीक है। तो जो इन्होंने डेट पहले कभी साढ़े पाँच छः परसेंट के आसपास पे उठाया था, इस समय 10% के आसपास हो गया। लाइबोर फ्लोर 75 बेसिस पॉइंट्स, इसका मतलब है लाइबोर अगर आपका 75 बेसिस पॉइंट के नीचे है, 0.75% के नीचे है, तो लाइबोर को आप वहां पे रोक देंगे। मतलब लाइबोर नहीं रोक सकते बट फिक्सिंग रोक आप उसकी 75 बेसिस पॉइंट ही मानेंगे। अगर मान लीजिए जीरो चला गया, नेगेटिव चला गया, तो आप नेगेटिव नहीं ले सकते, आपको 75 बेसिस पॉइंट मिनिमम यहाँ पे ऐड करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो ये फॉर्मूला हो गया एल प्लस फाइव फिफ्टी। अगर आप देखेंगे it has to be greater than equal to 625 always. ऊपर जाता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, तो यहाँ सिर्फ फ्लोर फिक्स किया गया है। प्राइस 98.5। अब अगेन आपने किसी सौ रुपये लोन लिया है तो इसका मतलब है आपको लोन सौ रुपये का है बट आपको देना मिलेगा 98.5 ही, मतलब डेढ़ रुपये कम मिलेगा। तो एक तरह से ये वापस इंटरेस्ट में भी कन्वर्ट कर सकते हैं कि अगर डेढ़ रुपये आपने कम किया है तो पाँच साल के हिसाब से 0.3% होता है, तो एडिशनल इंटरेस्ट रेट आप बोल सकते हैं थ्री थर्टी बेसिस पॉइंट्स और ऐड हुआ है। इस लोन का टेनर पाँच साल है, आपको पाँच साल में ये टर्म लोन चुकाना है। तो इसमें टर्म लोन इस तरह से वर्क करता है कि आप बेसिकली पाँच साल तक आप सिर्फ इंटरेस्ट पे करेंगे और पाँच साल जब खत्म होगा तो पूरा का पूरा लोन पे करेंगे। ये normal home loan, mortgage loan, car loan इस सब की तरह नहीं होता है। इसके लिए हम अलग सेक्शन कवर करेंगे जब आपको ये सारी चीज़ें टेक्निकल डिटेल्स फाइनेंस रिलेटेड समझाएंगे। बट आपकी सिंप्लिसिटी के लिए इतना समझ लीजिए, पेमेंट्स आपकी interest, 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 principal plus interest पाँचवें साल पे।
ठीक है, तो पाँच साल में आपको पूरा पैसा लौटाना है। यील्ड टू मैच्योरिटी, उस समय जो इंटरेस्ट रेट था पाँच साल का, उसके हिसाब से एक एक्सपेक्टेड कि आपको पाँच साल में क्या मिलेगा वो टर्म है। Four year yield six point eight six, call protection one of एक सौ पाँच, एक सौ तीन, एक सौ एक। इसका मतलब है अगर पहले साल बायजूस ने लोन पे कर दिया, मान लीजिए बायजूस है बड़ी कंपनी, हो सकता है ग्रो कर जाए, तो सौ रुपये नहीं लौटा सकता, उसके पास कॉल ऑप्शन है, वो एक सौ पाँच रुपये दे के लोन खत्म कर सकता है। अगर दूसरे साल में करता है तो एक सौ तीन रुपये दे के खत्म कर सकता है, तीसरे साल में करता है तो एक सौ एक रुपये दे के खत्म कर सकता है। पर यहाँ इन्वेस्टर्स ने कभी नहीं सोचा था कि ये लोन अभी साठ सत्तर पे ट्रेड कर रहा होगा, तो एक सौ एक, एक सौ तीन और एक सौ पाँच तो छोड़ दीजिए, अब इनको पेमेंट के ही इश्यूज आ गए हैं, ठीक है। Corporate rating unrated, facility rating unrated, recovery rating unrated, ये तीनों चीज़ें मैं क्यों फोकस कर रहा हूँ, क्योंकि ये एक लोन की प्री कंडीशंस में थी। लोन की रेटिंग बहुत ज़रूरी थी और ये एक प्री कंडीशन में डाला गया था जो कि यहाँ पे मेंशन है, मैं इसको भी बताता हूँ। फाइनेंशियल कोवेनेंट्स नन, इसके अरेंजर्स दो बड़े इन्वेस्टमेंट बैंक्स थे यूएस के, एमएस आपका Morgan Stanley and JP Morgan, ये दो आपके मेन अरेंजर्स थे, जिसमें मॉर्गन स्टैनली आपका एडमिन एजेंट भी था। ये शुरू की प्राइसिंग डिस्कशंस हैं और ये लोन बहुत अच्छे से मार्केट ने एक्सेप्ट किया था in November 2021 when everything was going the way Byju's wanted it to be. ठीक है, प्रॉब्लम क्या हुई उस समय? उस समय कोविड आपका डेल्टा वेव के बाद लोगों को बहुत फियर था और उस समय ऑनलाइन इंडस्ट्री आपकी एजुकेशन की पीक पे थी। तो उस समय हर आदमी बायजूस को समझता था कि ये आज बीस बिलियन की कंपनी है, कल को चालीस की होगी, कल को सौ की होगी। ठीक है, हर आदमी की ग्रीड होती है, ग्रीड का कोई एंड नहीं है, इसीलिए मार्केट ऊपर जाता है नीचे जाता है। ग्रीड एंड फियर दो ऐसी चीज़ें हैं जो मार्केट को कंट्रोल करती हैं। अब ये लोन इशू हुआ आपका नवंबर 2021 में। इसके साथ इन्वेस्टर्स ने दो कंडीशंस अटैच की थी, इसको बोलते हैं टेक्निकल टर्म में राइडर्स। ठीक है, दो राइडर्स अटैच किए थे। पहला राइडर था this loan needs to be rated within nine months by a rating agency like Moody's और S&P। यहाँ मूडीज और S&P क्यों बेचा है? क्योंकि रेटिंग एजेंसी अगर आप देखेंगे बहुत सारी हैं, ठीक है, पर सबकी क्रेडिबिलिटी उतनी नहीं है। ठीक है, तो मूडीज और S&P आपकी वर्ल्ड में most recognise and most credible rating agencies हैं। मूडीज इंडिया में आपका फिच की, सॉरी, मूडीज और एस एन पी आपका इंडिया में ऑपरेट करते हैं और, और भी कम एजेंसीज हैं, फिच भी है जो थर्ड नंबर पे आती है, इसके अलावा आपकी कई और एजेंसीज हैं जो छोटी मोटी हैं। बट जब बड़े इन्वेस्टर्स की बात करते हैं तो बड़े इन्वेस्टर्स इन्हीं दो तीन रेटिंग एजेंसीज की रेटिंग को एक्सेप्ट करते हैं, ठीक है। Auditor had to sign off on Byju's financial statements for FY22. FY22 का फाइनेंशियल स्टेटमेंट साइन ऑफ नहीं हुआ अभी तक। To certify that Byju's wasn't resorting to any accounting juggleries, ठीक है, कुछ टर्म्स हमने टेक्निकल अपने हिसाब से एडिट किए हैं, बट इसका सिंपल मीनिंग ये है, इन्वेस्टर को चाहिए कि एक भरोसेमंद रेटिंग एजेंसी आपकी पूरी बैलेंस शीट चेक करे, आपके प्रोजेक्शंस देखे और आपको एक रेटिंग प्रोवाइड करे, ठीक है। दूसरा, एक रिनोन्ड ऑडिटर आपकी बैलेंस शीट को सर्टिफाई करे कि आप बैलेंस शीट में कोई घपला तो नहीं कर रहे हैं। तो ये अभी तक दोनों में से कोई भी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं की है, जो कि आपको नाइन मंथ के अंदर ही करनी थी पहली वाली कंडीशन, और दूसरी पे भी डिफॉल्ट कर चुके हैं, ठीक है। अब इसका इंपैक्ट क्या हुआ, ये दोनों कंडीशंस में फेल होने के बाद बायजूस का लोन जो आपका यहाँ नवंबर 2021 में सौ रुपए पे था प्राइस पे, यहाँ पे आपका साठ से सत्तर के बीच में चल रहा है। अब मार्केट में अगर कोई चीज किसी ने सौ में खरीदी, साठ सत्तर में बेच रहा है, तो इसका मतलब है उसको अपने पैसे की रिकवरी का चांस बहुत ही कम है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, जब प्राइस ऐसे पॉइंट पे पहुँच जाती है, जब लोग अपना पेशेंस खो देते हैं, तो वहाँ पे कई सारे हेज फंड्स हैं जो उस मार्केट को बहुत अच्छे से समझते हैं और वो बेसिकली उसको एक अट्रैक्टिव प्राइस पे पिकअप करने की कोशिश करते हैं और उनको लगता है कि they can recover more than where they want bought it, ठीक है। तो ऐसी ही कंपनी है रेडवुड कैपिटल, ये यूएस का एक हेज फंड है जिसका काम है बेसिकली डिफरेंट इमर्जिंग और developed markets, even developing markets में अपॉर्चुनिटीज फाइंड आउट करना, स्ट्रेस्ड कंपनीज को फाइंड आउट करना और इनसे इनके बेसिकली डेट को परचेज करना। रेडवुड ये काफ़ी इंपॉर्टेंट नाम है बिकॉज जब रेडवुड ने एक्वायर किया और इन्होंने इसकी रिकवरी के लिए मेहनत चालू की, तभी से पूरा प्रॉब्लम चालू हुई है। सो रेडवुड ने यहाँ पे साठ से सत्तर सेंट के बीच में इस लोन को मार्केट से किसी इन्वेस्टर से परचेज किया। इसके बाद इन्होंने सीधा बायजूस को कई पॉइंट्स पे प्रेशराइज करना चालू किया कि भाई तुम इन पॉइंट्स पे डिफॉल्ट कर चुके हो, ये पॉइंट्स तुमने प्रॉमिस किए थे, ये हुआ नहीं है, तो अभी ऐसा है अब तुम पेमेंट चालू करो, अपना लोन जो है ड्यू हो गया है क्योंकि तुम कंडीशंस पे ऑलरेडी डिफॉल्ट कर चुके हो।
नाउ बायजूस के साथ अगर देखा जाए तो ये सिर्फ एक बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, इसके अलावा कई सारी नेगेटिव पब्लिसिटीज़ या न्यूज़ में रहा है, ठीक है। उसमें से कई सारी चीज़ें हैं जो बेसिकली आपने सुनी होंगी। Google and Facebook suspended Byju's accounts due to unsettled dues on advertisements. So Byju's के अकाउंट्स में कई सारे ड्यूज़ थे जो एडवर्टाइजमेंट्स पोस्ट किए थे उन्होंने गूगल और फेसबुक पे, पेमेंट ना होने की वजह से अकाउंट सस्पेंड कर दिए गए। ये काफ़ी एक्चुअली इंपॉर्टेंट है। Byju's deducted taxes from employees, जिसको हम टीडीएस बोलते हैं, tax deducted as source, but did not deposit it with the government. So TDS जब आप काटते हैं तो गवर्नमेंट को देते हैं, वो एडवांस टैक्स होता है, बट पैसा काट के उन्होंने गवर्नमेंट को डिपॉजिट नहीं किया। तो अब कितनी ऑथेंटिसिटी है मैं उसको क्लेम नहीं कर रहा हूँ, ये न्यूज़पेपर के पब्लिश्ड बेसिकली न्यूज़ हैं, जिसमें अगर आप देखें, अगर ये न्यूज़ सच है तो ये एक फाइनेंशियल ट्रबल को दिखाता है कि बायजूस कितने डीप फाइनेंशियल ट्रबल में है। इसी के साथ कुछ और भी न्यूज़ थी। Byju's resorted to paying EMIs on the loans of customer rather than refund. So कई सारे कस्टमर्स को उन्होंने प्रोडक्ट सेल किए थे, प्रॉमिस किया था कि लोन रिफंड कर देंगे, बट जब लोग रिफंड के लिए आए तो उन्होंने बोला एक काम करो, हमारे पास अभी पैसे तो नहीं है, पर तुमने अगर इसके अगेंस्ट लोन लिया है तो हम उसकी ईएमआई भर देंगे, ठीक है। तो ये भी एक तरह की ये कई सारी सिचुएशंस जो दिखाती हैं कि आप फाइनेंशियल ट्रबल में हैं। साथ ही साथ कई सारी और भी न्यूज़ थी जो हमने देखी हैं, जैसे बीसीसीआई के पेमेंट्स आईपीएल के ड्यूज़ थे जो बायजूस ने क्लियर नहीं किए थे, और भी पेमेंट्स हैं जो बेसिकली उनको एडवर्टाइजर्स की और बाकी लोगों की पेमेंट ड्यू थी वो छोड़ी है। तो अगर बायजूस आपको इस पर्टिकुलर लोन सिचुएशन में बोलता है कि उसके पास पैसे हैं पर वो देना नहीं चाहता, तो ये थोड़ा हजम होने वाली बात नहीं है, ठीक है। तो बायजूस जहाँ तक मुझे लगता है इस समय डीप ट्रबल में है। अब वो इस सिचुएशन से निकल पाएगा कि नहीं ये तो समय ही बताएगा, बट आज के लिए इतना ही। और अगले लेक्चर्स में हम फाइनेंस से रिलेटेड एक टेक्निकल डिटेल्ड डिस्कशन करेंगे, जिसमें आपको interest rate, capital structure, equity, debt सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो please like, share and subscribe. Thank you.